हेलो फ्रेंड्स, मैं अंजलि, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं बिहारी मालपुआ। होली आ चुकी है, होली के शुभ अवसर पर आज हम मालपुआ बनाएंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कप मैदा। एक कप मैदा लिया है, 200 ग्राम्स मैदा है यहाँ पे, और हाफ कप मैंने लिया सूजी। वेट से देखेंगे तो 100 ग्राम। ये बारीक वाली सूजी है। अगर आपके पास बारीक सूजी ना हो तो आप एक बार जार में 30 सेकेंड के लिए चला के उसे बारीक कर लें। ये देखिए, अब इस टाइम पे हम इसे मैदा में डाल, अब हम डालेंगे यहाँ पे चीनी। तो यहाँ पे मैंने हाफ कप चीनी ली हुई है। जितनी हमने सूजी ली है उतनी ही हम चीनी डालेंगे। बहुत ही सफिशिएंट चीनी थी, इतनी ही डालें आप। अब एक कप यहाँ पे मैंने दूध लिया हुआ है, ये नॉर्मल दूध है या मैंने एक बार घर में सिजाया था। कच्चा दूध बिल्कुल भी ना लें, आप सिजा हुआ दूध ही लें। इस तरह से दूध इसमें हम डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कच्चा दूध डालने से क्या होगा ना, इसे भी हमें 4-5 घंटे हमें इसे फूलने के लिए छोड़ना है, तो वो क्या होगा, कच्चा दूध फट जाएगा और हमारा जो मालपुआ है वो ख़राब हो जाएगा। इसलिए आप सिजा हुआ ही दूध लें। अब यहाँ पे मैंने डाल दिया है नारियल का बुरादा, जिसे डेसिकेटेड कोकोनट कहते हैं, वन बाई फोर्थ कप। यहाँ पे मैंने एक चम्मच डाली है सौंफ, जिसे मैंने हल्की सी कूट ली थी, उसके बाद डाली, जिससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। नारियल की गड़ी ली थी मैंने, जिसे मैंने लगभग 2 चम्मच मैंने लिया है, जिसे मैंने छोटी छोटी साइज में कट कर दिया था। ज़रूर डालें, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है मालपुआ में सौंफ और नारियल, कटे हुए नारियल का गड़ी जो होती है ना, उसे मैंने डाला है। अब इस तरह से हम अच्छे से इन सबको मिला लेंगे। अब इसे हम रख देंगे 4 से 5 घंटे के लिए ढक के। उसके बाद इससे हम पुए बनाएंगे। इससे क्या होगा ना कि आपका जो मालपुआ है वह काफ़ी सॉफ्ट बनेगा, फूले फूले बनेंगे। आपको अगर देखना है किस तरह से फूले फूले मालपुए बनते हैं तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखें। आपके सारे मालपुए जितने भी पुए बनेंगे सब फूले फूले बनेंगे। तो इस तरह से 4 से 5 घंटे आप ज़रूर रखें, तभी आपके पुए है ना फूलेंगे, बहुत फूलेंगे और काफ़ी सॉफ्ट बनेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से अब हम इसे फेंट लेंगे। 4 घंटे हो चुके हैं। 4 घंटे के बाद मैं इसमें दूध डालूंगी थोड़ा सा। उसके बाद एक ही डायरेक्शन में इसे हम फेंटेंगे। लगभग 3 से 4 मिनट के लिए इसे मैं फेंटूंगी और आप देखिएगा यह काफ़ी हल्का हो जाएगा पोहे का बैटर और साथ में सॉफ्ट फुले फुले और कलर काफ़ी चेंज हो जाएगा। यहाँ देखिएगा बहुत ही अच्छा बैटर बन जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा, हल्का हो जाता है बैटर। अब देखिए यहाँ पे हम दिखा रही हूँ, मैं इतना सा दूध और लगा, लगभग 4 चम्मच दूध मेरा और लगा है इसे बनाने में। अब यहाँ पे मैंने डाल दिया है एक छोटी चम्मच से इलायची पाउडर। 4 इलायची ली थी जिसे मैंने कूट लिया था, उसके बाद इसमें मैंने डाल दिया। अब इस तरह से एक ही डायरेक्शन में आप देख रहे हैं कि मैं फेंटी जा रही हूँ और इसे फेंटना है, बहुत ज़रूरी प्रोसेस। आप ज़रूर इस तरह से एक ही डायरेक्शन में हाथ से चलाते जाइए। इस तरह से काफ़ी हल्का हो जाएगा, चाहे आप हाथ से करो, चाहे आप चम्मच से करो, चाहे आप विस्कर हेल्प से करो, लेकिन करना पड़ेगा, तभी आपके पुए हैं काफ़ी फूलेंगे, सारे पुए फूलेंगे आपके और सॉफ्ट बनेंगे। तो इस तरह से देखिए मैं कंटिन्यू इसे फेंट रही हूँ।
ये देखिए काफ़ी हल्का हो गया हमारा बैटर। ये देखिए कितना फूल चुका है ना। अब हम गैस के पास आ गए हैं। मैंने पहले से तेल को गर्म करके रखा हुआ था, आप इसकी जगह घी भी ले सकते हैं। अब एक साइज आप कर लो कटोरी की चाहे चम्मच की, उसी साइज़ से आप यहाँ पे बैटर डालो, आपकी परफेक्ट एक ही साइज़ के पुए बन के रेडी होंगे। आप देखिए हमारा जो पुआ है किस तरह से ये फूल चुका है, आप देख सकते होंगे ना। जैसे फूलेगा या ऊपर की तरफ फ्लॉट करने लग जाएगा, तैरने लग जाएगा और फूले फूले मालपुए बनेंगे। ये देखिए कितना फूला है ना, लाजवाब मालपुआ बन के तैयार हुआ है। तो इस होली आप इसे ज़रूर ट्राई करें, इसी मेथड से बनाइए, एकदम मैं गारंटी के साथ बोल सकती हूँ आपके सारे पुए फूलेंगे, सॉफ्ट बनेंगे और बहुत ही टेस्टी बनेंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैं पलटते हुए इसे गोल्डन ब्राउन कर लूँगी, उसके बाद प्लेट में निकाल लूँगी। अब फिर से इसमें मैं बैटर डालूँगी। मैं इस चम्मच की देखिए साइज़ से कर रही हूँ और इसे से देखिए ये भी काफ़ी फूला है ना। इस तरह से सारे मालपुए मेरे फूले थे और मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह से फूले फूले मालपुए बन के रेडी हुए। इस पुए को भी हम निकाल लेंगे प्लेट में। तो इस तरह से देखिए सारे मालपुए हमारे काफ़ी फूले थे और काफ़ी अच्छी बनी है। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।